Hey guys, what's up, welcome to the channel तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले RAW vs JPEG के बारे में अगर आपको नहीं पता RAW फॉर्माट क्या होता है और JPEG फॉर्माट क्या होता है तो इस वीडियो के बाद I hope आपको एक अच्छा आइडिया मिल जाए कि RAW फॉर्माट क्या होता है और JPEG क्या होता है आपको किस situation में वो यूस करने चाहिए और RAW की advantages क्या होती है और JPEG की क्या advantages होती है दोनों के अच्छी चीज़ है बूरी चीज़ है मैं सब इस वीडियो में बताऊंगा तो या stay tuned and pay video end तक देखना कि आपको एक अच्छी तरह idea मिल जाए कि दोनों में क्या difference होता है और क्या pros and cons है इन दोनों चीज़ों के है पहले बात करते है JPEG format की तो JPEG format में होता क्या है कि जो आपका camera है जब आप एक photograph क्लिक करते हो तो वो camera आपको फोटोग्राफ प्रोसेस करके ही save करता है आपको एक original photograph वो save नहीं करता है थोड़ा बहुत enhance करके अपने software के अदर एडिट करके उसको थोड़ा colors बढ़ाके आपके save करता है कि आपको post processing जादा नहीं करने पाए आपको जादा नहीं करने पाए जो photoshop उसमें करते है आपको वो जादा नहीं करने पाए अब मैं एक example देता हूँ कि आपको jpeg format कब use करना चाहिए मालना आप अपनी family के साथ एक trip पे गए हो और आपको दिन की कम से कम 100 photograph क्लिक करनी है और आप वो just social media क्लिक कर रहे हो Instagram के लिए, Facebook के लिए तो वहाँ पे आप raw format में click नहीं करोंगे वहाँ आप jpeg format में click करोंगे कि जो आपकी photograph का size है वो कम हो और वो easy to upload हो कि आप just उसको अपनी अपने system में अपने laptop में दालो और सीधा upload कर दो उसमें जाज़ा दिमाग खराब करने की जुरूरत ना पड़े आपको ये तो बात हुई jpeg format की अब बात है raw format पर कि आपको raw format कब use करना चाहिए मानलो आप एक professional photographer हो आपके street photography करने का या आपके studio में shoot कर रहे हो तो आप jpeg format में नहीं shoot करोंगे आप raw format में shoot करोंगे विकाज आपको अपनी image के अंदर maximum information चाहिए जो आप जब post process करोंगे अपनी image को आप उसमें ज़्यादा से ज़्यादा उस information को use करके अपने picture को अपनी creativity की साब से edit कर पाऊ अगर आप jpeg में shoot करोंगे तो आपको उतनी light capture नहीं मिलेगी जो RGB colors होते हैं वो jpeg format कम capture करता है और raw ज़्यादा capture करता है आप जब post process करो तो आप उसमें maximum उस information को use करके अपने picture को अपनी creativity की साब से enhance कर पाऊ अब यह तो मैंने बताया कि आप raw और jpeg किस situation में use करोंगे अब थोड़े technical part पर आते हैं जो jpeg format होता है वो एक 8 bit की photograph करता है और जो raw format होता है वो 16 bit की photograph करता है आप number से करते हो, number से compare कर सकते हो कि जो raw format है वो कितनी जादा information collect करता है अब यह bit क्या होता है यह मैं किसी और वीडियो में आपको explain करूँगा क्योंकि यह थोड़ा technical हो जाएगा मैं इस वीडियो को एक layman की तरव से explain करने कोशिश कर रहा हूँ कि अगर जो beginner photographer है जिसको एक महिना camera लिये हुए हुए और वो सोच रहे he's wondering कि यह raw जेपेग क्या होता है और क्या करूँ मैं इस चीज का use करूँ तो उसके लिए वीडियो है अब यह तक आपको समझ आ गया हो कि raw जेपेग में क्या फरक होता है मैं एक और बहुत अच्छा example देता हूँ जो एक किसी को भी समझ आ जाएगा वो इस लाइक raw चावल आप उस चावल में पानी डालके कुछ भी चिकन बिर्यानी बनाओ वेजपलाओ बनाओ कुछ भी बनाओ आप अपनी क्रेटिविटी और अपने हातों का टेस्ट यूज करके कुछ भी बना सकते हो तो सेम फोटोग्राफ उसमें भी रहता है कि आप जेपेग में जाधा क्रेटिविटी यूज नहीं कर सकते हैं और raw में आप अपने हिसाब से उस फोटोग्राफ को मैन्यूपलेट बोलो इन्हांस कर सकते हो यब तो यह एक वीडियो थी जिसमें आपको समझ का आ गया हो कि रोग जेपेग में में मेजर क्या फरक होता है मैं अगर इन फ्यूचर इसमें एक एक्स्प्लेइन वीडियो भी बनाऊंगा जिसमें थोड़ा टेकनिकल पार्ट भी आट करूँगा कि यह नो कितनी लाइटिंग कैप्चर करते हैं और नमबर पूरे वह यह लेमान के लिए वीडियो बनाई है मैंने जो कोई भी कॉमन ब देख लिए वीडियो आप मेरा चैनल बहुत प्लोज है एक 100 सब्सक्राइब के एक 100 सब्सक्राइब में मोटीवेशन मिलती है क्रेटर को और अपनी चैनल पर मैनद करने की तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा और मेरा और इसके बाद RAW जेपेग में आपको कोई एक अंडरस्टैनिक बन गी हो और आपको कोई डाउट नहीं रहा होगी मैं भाई कौन से फॉर्माट में शूट करूँ क्या फरक हैं दोनों का या तो सी यू इन नेक्स वीडियो आपको यू लाइक इट सी यू नेक्स वीडियो है क्यों झाल है और आपको यू थार आपको कि यू झाल है और आल है और आपको यू रहा है।